क्या आपकी कुंडिली में काल सर्प दोस है और आप काल सर्प दोस से बहुत ज़्यादा परिशान हो गए हैं लेकिन काल सर्प दोस होना ही केवल आपकी परिशानी का कारण नहीं हो सकता है कहीं न कहीं आपको काल सर्प दोस योग के विसे में विश्तरत जानकारी होना आवश्यक है जो 30 सास्त्र में 12 प्रकार के काल सर्प दोस बताए जाते हैं और जैसा की काल सर्प दोस की संकला में आज मैं आपको बताने वाला हूँ संखनाद या संख चूर्ण काल सर्प दोस यह कैसे आपकी कुंडली में बनता है और किस प्रकार आपके जीवन को प्रभावित करता है इस वाद को जान लेना आपके लिए बहुत आवच्यक है जब नबम भाव में राहु तरतिया भाव में केतु अर्थात नौवे घर में राहु और तीसरे घर में केतु देव विराजमान हो जाए। इन सभी के वीच में वाँकी ग्रहे आजांए तो आपकी कुंडली में संख चूर्ण संख नाद नामक काल सर्प योग का निर्मान हो आपको जीवन में भाग्य के भरों से कोई भी चीज प्राप्त नहीं होती और तीसरा वहाव होता है मेहनत का आप अपने जीवन में कितनी भी मेहनत करेंगे आपको उसका फल नहीं मिलेगा हमेशा मेहनत करने के बाद भी उसका स्रेय कोई दूसरा वैक्ति ले जाएगा और आ आप लगतार काम करना नहीं चाहते और काम को टालते रहते हैं जिसके कारण आपको धन की हानी तो उठानी पड़ती है साथी साथ आपके भविश्य में यह सफलता के लिए भी बाधत बन जाता है जिन लोगों की कुंडली में यह काल सर्व दोस होता है वो मेहनत वाले काम से बचकर छोटे-छोटे काम को करना चाहते हैं ऐसे व्यक्ति जीवन में सौड कट लेना चाहते हैं और जीवन में उन्हें उच्छे सिखर पर सफलता के उच्छे सिखर पर पहुंचने का मौका नहीं मिल पाता है जिसके कुंडली में यह काल सर्व दोस होता है उस व्यक्ति क धर्म के प्रति स्रद्धा नहीं होती है अर्थात वो व्यक्ति नास्तिक प्रवर्ति की होता है धर्म को नहीं मानता देवी देवताओं को नहीं मानता है धर्म का आचरण नहीं करता और पापा आचरण पाप कर्म करने वाला हो जाता है ऐसे व्यक्ति का अपने भाई बेहनों से मनमुटाब होने लग जाता है और भाईयों को बहनों को बहुत जादा इस व्यक्ति से कश्ट होता है कई बार देखा गया है कि जिनकी कुंडली में यह कालसर्प दोस होता है या तो उनके भाई बहन होते ही नहीं है और अगर होंगे भी तो रोगी रहेंगे या किसी दुर दुरबलता यह जो कालसर्प योग है वह सारीरिक दुरबलता अर्थात सरीर में ताकत नहीं होती आप कितना भी पॉश्टिक आहर ले लें वह आपके सरीर में बल्की व्रद्धी ताकत की व्रद्धी नहीं कर सकता है यह कालसर्प योग सारीरिक कमजोरी प्रदान करता है और जिसकी कुंडली में ये कालसर्प दोस होता है वो मांस मदिरा आधी का भक्षन करने लग जाता है अभक्ष जो चीज खाने योग ये नहीं है उन सभी को खाने पीने लग जाता है जिसके कारण उसके जीवन में और भी परिशानियां और संकट आने लग जाती है तो इस का सांती कराएं और अगर आप हमारे द्वारा काल सर्फ दोस्ट की सांती कराना चाहते हैं तो इस क्रीम पर दिए गए नंबर पर संपर्क करें और काल सर्फ योग के विसे मैं विस्तरत जानकारी प्राफ्त करना चाहते हैं तब भी स्क्रीम पर दिए के नंबर पर संपर्ख कर सकते हैं मैं आपको इस कालसर्प योग से चुटकारा पाने का एक सामानी और घरेली उपाईत बता देता हूं एक ऐसी रेमिडी जो आपको इस काल सर्प तो दोस्के दुस्प्रवाब को कम करने में साहयक हो सकती है उसके लिए आपको करना ये है कि सौंबार या अमवश्या के दिन भगवान सिर्व के मंदर में 18 नारियल संकल्प करके चढ़ा देना या पिर अलग-अलग 18 मंदर में चढ़ाना है ना हो सके तो एक ही मंदर में 18 न करना हरा हरमादा